कितने सुन्दर जगह हैं जड़ा देखो तो आज हम लोग खुमने आएं एक जगह पर जहां पर एक नदी है और यहां का नजारा तो देखिए अभी तो गर्मी का मौसम चल रहा है लेकिन यहां बहुत थन्दी थन्दी हवा आ रही है कि शाम होने के लिए और कुछ ही दिल बाकी है इतनी सुन्दर जगह पर एक संसेट एंजॉय करने का मजाए कुछ और है अभी दो पहें के बाड़ा बजे है और हम लोग निकल रहे हैं सरलपारा की तरफ कुकरचार ताउन से सरलपारा करीब तीन घंदे का रस्ता है जाते वक्त बीच में एक जंगल भी पार करके जाना पड़ता है सरलपारा जो इंडिया और पूटान बोर्डर में है वहाँ पर एक बहुत ही सुन्दर नदी है उसी नदी के पानी में हम लोग आज खेलने के लिए जा रहे हैं कि अभी हम लोगा पहुंच गे उसे से फान गूरी एक एक रहता है कि छोटा सा उसी तरफ से हम लोग को जंगल की तरफ जाना परेगा क्याति यह सब्फ साइट में हमको यह रस्ता मिल गया है अभी इस तरफ से जाना परेगा कि यहां पर तो चाड़ों तरफ सिर्फ गाओ और खेट है कितनी हरियाली है यहां पर आज तो वेदर भी बहुत अच्छा है आसमान तो गादल से कितना सुन्दर दिख रहा है कि इन सब गाओं के बीच से होकर हम लोग जंगल की तरफ जा रहे हैं कि अन्दर तो बहुत ही खाना जंगल है इन पेरों को तो देखिए नीचे से कितने उचे उचे पेर है रस्ता तो खड़ा भी है कि इतने खने जंगल के अंदर से जाते हुए हम लोग को बहुत सारी एनिमेल्स भी दिखें ये देखिए एक हाथी अकेला पता नहीं क्या कर रहा है कुछ खा रहा है इसके दोस्त पता नहीं कहां गें कुछ गोंडलेंड लंगूर भी दिखें थोड़ा दूर है कैमेरे में पता नहीं कैसा दिख रहा होगा और यह इतने सारे बटरफ्लाइज जमीन में बैठ कर कुछ पी रहे हैं शायद कुछ निकल रहा होगा जमीन के अंदर से मेरे चारो तरफ ही बटरफ्लाइज सी बटरफ्लाइज है जंगल में ऐसे बहुत सारे जगह पे हम लोग को बटरफ्लाइज दिखें यह बटरफ्लाइज तो हाथ से चूने पर भी नहीं उरते हैं अरे वह यह तो बहुत ही फ्रेंडली बटरफ्लाइज है अच्छे चूने पर भी नहीं उरते हैं ब्लैक कलर के ब्राउन येलो और ब्लू कलर्स के भी दिखें अभी हम लोग और आगे बढ़ रहे हैं जंगल के उस पार करीब पहुंच गये हैं यहाँ पर थोड़े बीच पीच में छोटे-छोटे खर दिख रहे हैं यह रस्ता तो अभी भी बहुत ही खराब है कि सीधा रस्ता है लेकिन फिर भी जंगल पार होने में ही एक घंटे से ज्यादा लगे आगे आगे वहां दूर में पहार थोड़े थोड़े दिख रहे हैं हुटान के पहार इसका मतलब पहुंचने में और ज्यादा दिर नहीं है यह एरिया कितना सुन्दर है यहां के पेर थोड़े अलग है दिखने में पहली बार आने में ऐसा लगता है इतना दूर है रस्ता खतम ही नहीं हो रहा है यह पहार कितने सुन्दर है शेहरों से दूर ऐसी जगा पर एक खर बना के रहने में भी बहुत मज़ा आएगा लेकिन यहां पर नेटवर्क नहीं मिलता है अभी हम लोग सरल बड़ा लोकेल मार्केट पहुंच के है एक छोटा सा मार्केट है गाव के लोगों के लिए चोटी-चोटी दुकाने है यहां पर इसे सोलार प्लेट लगाए हुए है जिससे गाव में बिजली मिलती है गाव में अल्मूस्ट सभी के घर में ऐसे बैनेना च्रीज और बिटलनट के पेर दिखे यह यह एक बहुत मंदिर है इसका कलर कितना सुन्दर है बहुत सारे हैं बिटलनट के च्रीज फाइनली हम लोग सडल पड़ा नेटी के पार पहाँच के हैं प्रिजा के गषबांट तो तो जाने परेगा क्या रफ़्ड़र देना प्रेगा और पार पार को तो जो पार गदी कहाँ गारी के लिए 200 रुपे टिकेट लिया है आज तो वेदर बहुत अच्छा हुआ है दूप बहुत काम है और हवा चल रही है उतर ही गेए बार कर दएट Arenda आज यहाँ पर लोग बहुत ही कम है अच्छा ही हुआ है ज्यादा लोग होते हैं तो अच्छा नहीं लगता है कि यह बैंबू का चोटा सा ब्रिज पार होकर हम लोग थोड़ा आके जा रहे हैं ताकि यह बैठने के लिए एक अच्छी जगा मिल रहे हैं पानी बहुत स्पीड में जा रही है लेकिन बिल्कुल भी गहरा नहीं है निछे का पत्थर भी दिख रहा है अच्छा इपने लोग आगे हैं थंदा थंदा पानी जडे ले के लिए अच्छी जए अच्छी में पानी झाल करको करको एको थो सकतरों आए करे लाला है जो आए मिग्ने में विहां एकाउय को अएगा करा था जार एकाल ड़ने लिएा जार एकाल एकाउना अएलिए जारे यह कर दूब आए जो फुड़ एक दो पर देख हो तरप अजए एकलर एकलर अचार एह नै झाल कर गग दोते हैं, सुर्वाइबा, टो पैसे कार एंग लिएकारी और बहु जाल झाल कोल करें लिए चाटे झाल खाल खाल यह रखस्टम झाल करें उख़ा झाल पाने में बहुत देर खेलने के बाद अभी हम लोग कुछ खा रहे हैं बहुत देर हो गई है इसलिए भूग लग गई दो टिन घंते तो यहाँ पर ऐसे ही गुजर गई शाम होने को और कुछ ही दिर बाकी है अभी घर जाने का ताइम आ गया है गर्मियों के दिन ऐसे ही घुमने और धंदे के दिन पिक्निक मनाने आप लोग भी यहाँ पर आ सकते हैं